नमस्कार फ्रेंड्स आज लिस्टन 9 में हम लेप थेंड से बॉटम रो की Z, X, C, V और B कीज को कैसे प्रेस करना है वो देखेंगे फ्रेंड्स अब तक हमने होम रो और टॉप रो कीज को फ्रेस करने का सही तरीका सीख लिया है और तोतल हमारे 8 लेशन्स कंप्लेट हो चुके हैं मैं मान के चलता हूँ कि आपको सारे लेशन्स अच्छे से समझ में आ गये होंगे और लेशन प्रेक्टिस एवं एक्सरसाइज भी रेग्यूलर करते ही होंगे टाइपिंग सिक्टे वक्त आपको किसी भी लेशन्स में कोई भी सवाल उठ रहा हो तो आप मुझे कॉमेंट करके पूछ सकते हैं मैं रिप्लाई जरू करूंगा अब हम लेशन 9 स्टार्ट करते हैं आपको दोनों हतों की बेजिक पोजिशन होम रो में ले लेनी हैं लेप्ट हैंड की पिंकी फिंगर से Z की को प्रेस करेंगे होम रो में वापिस आजाएंगे अब लेप्ट हैंड की रिंग फिंगर से X की को प्रेस करेंगे होम रो में वापिस आजाएंगे अब middle finger से C की को प्रेस करना है, home row में वापिस आना है बाद में index finger से V की को प्रेस करना है, home row में वापिस आना है last में index finger से ही B की को प्रेस करेंगे और home row में वापिस आ जाएंगे आज के lesson practice में आपको left hand से z x c v b v space फिर से z x c v b v space फिर से z x c v b v space ये lesson practice आपको हर रोज एक गनता continue 10 दिन तक करते रहना है अब हम आज की exercise देख लेते हैं ये exercise आपको lesson practice करने के बाद हर रोज एक गनता continue 10 दिन तक करनी है friends मेरा आज का lesson आपको useful लगा हो तो वीडियो को like और share करें और मेरी चनल को तुरन सब्सक्राइब करें मिलते हैं lesson 10 के साथ अपना ख्याल रखें जैहिन